नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे इस YouTube channel CNC Guru Mahendra Verma में। और मैं MAHENDRA VERMA आज आपके लिए एक बहुत ही खास वीडियो लेके आया हूं। दोस्तों ऐसे साथी जिन्होंने अभी तक मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा YouTube चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो को लास्ट तक देखें। आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि अगर आप किसी आउटर डाया पर ग्रूव कर रहे हैं और ग्रूव करने के बाद में अगर उसी ग्रूव के अंदर अगर आपको radius लगाना हो उसके किनारे पर और अंदर वाले किनारे पर, तो आप radius किस प्रकार से लगाएंगे। तो वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो को लास्ट तक देखिए और वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। तो दोस्तों आइए शुरुआत करते हैं आज के इस वीडियो की। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि आज मैं आपको ओडी ग्रूव में radius लगाना सिखाऊंगा कि radius ओडी ग्रूव कहाँ पर है, कि एक आउटर डाया, ये एक ड्राइंग है तो जिसका जो एक सिलेंड्रिकल जॉब का जो माप है वो आपका है पचास एम एम का है इसका डाया, और 10 एम एम छोड़ करके आपको 6 एम एम का एक ग्रूव बनाना है। और जो ग्रूव बनाएंगे हम 6 एम एम का, वो वाला डाया जो आपको अंदर से 40 एम एम रखना है और ये डाया आपका 50 एम एम का है। तो दोस्तों देखिए ये जो ग्रूव है इसके ये बाहर वाले किनारे पे भी एक एम एम का radius लगा है और अंदर भी जो है वो एक का radius लगा हुआ है, इधर भी एक का radius लगा है और इधर भी एक का radius लगा हुआ है। तो अगर हमारे पास में अगर ऐसी कंडीशन आती है तो हम किस प्रकार से जो है वो इसके अंदर जो है हम radius लगाएंगे, हमें किस प्रकार का जो है वो टूल लेना पड़ेगा। तो जो टूल की थिकनेस रखी है मैंने वो चार एम एम का टूल रखा है मैंने यहाँ पे, चार एम एम की थिकनेस है। तो सबसे पहले आपको एक चीज़ का ख्याल रखना है कि ये जो आपका जो ग्रूव है वो पहले मतलब आपको क्या करना पड़ेगा कि आपको एक रफ ग्रूव कट का लगाना पड़ेगा जिसके अंदर आपका ग्रूव इस प्रकार से रहेगा और आपको मटेरियल छोड़ना पड़ेगा फिनिश के लिए। तो आपको जैसे मान लीजिए ये हमारा ग्रूव है तो इस प्रकार का आपको खांचा तैयार करना पड़ेगा। ये वाला जो खांचा है यहाँ पर आपको इस प्रकार से खांचा तैयार करना पड़ेगा, ये वाला खांचा रहेगा आपका। और ये वाला जो मटेरियल है ये आपका रफ मटेरियल है, ये आपने क्या है छोड़ना है, क्योंकि अगर आप यहाँ पे मटेरियल नहीं छोड़ेंगे तो आपका जो radius है वो नहीं बन पाएगा और अंदर से जो ग्रूव जो है क्लीन नहीं हो पाएगा। यहाँ से जो गोलाई बनेगी अंदर से और यहाँ से किनारे से, अगर ये मटेरियल नहीं छोड़ा तो आपका ये नहीं हो पाएगा। तो देखिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पर ये जो आ, अंदर का जो गैप है इसको मैं चार एम एम का बनाऊंगा, क्योंकि टूल मेरा चार एम एम का है तो पूरा पूरा इसके अंदर आएगा, तो चार एम एम का जो है मेरा रफ ग्रूव बनेगा। और साइड में ये जो मटेरियल बच रहा है इस यहाँ पर मैं एक एम एम मटेरियल साइड में इस इस फेस पे छोड़ रहा हूँ और यहाँ पर भी मैं जो है एक एम एम मटेरियल छोड़ दूंगा। और जब मैं यहाँ पर radius लगाऊंगा तो radius लगाने के बाद में जो है मुझे यहाँ पर आ, मेरा जो टूल आएगा तो वो उस उस पॉइंट को यहाँ पर मटेरियल मिलेगा, तो उसको काटता हुआ आराम से इसकी radius जो है वो लगाता रहेगा। तो दोस्तों वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो सबसे पहले हम लोग जो इसका वो रफ़ कट का प्रोग्राम बनाएंगे। रफ़ कट का प्रोग्राम बनाने के बाद में आपको इसके अंदर radius कैसे लगेगा तो radius लगाना आपको बताऊंगा। और वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, लास्ट तक आपको वीडियो को देखते रहना है। तो सबसे पहले हम लोग इसकी शुरुआत करते हैं, प्रोग्राम बनाएंगे कैसे।
ओ से इसकी शुरुआत होगी, फानुक प्रोग्रामिंग में ओ से शुरुआत करेंगे। मैंने यहाँ पे ओ प्रोग्राम नंबर लिया O one two three four end of block. उसके बाद में सीक्वेंस नंबर ले रहा हूँ मैं यहाँ पे टूल के लिए। आप चाहो तो हर एक लाइन के लिए भी सीक्वेंस नंबर यूज कर सकते हो। एन वन मैंने यहाँ पे सीक्वेंस नंबर लिया है और यहाँ पर मैं जी ट्वेंटी एट का कोड लगा रहा हूँ, G twenty eight U zero point zero W zero point zero. ये आपका होम पोजीशन का कोड हो गया, मशीन आपकी होम पोजीशन पर करने के लिए। और यहाँ पर मैं टूल नंबर सेलेक्ट करूँगा T zero one. Tool number one, ये पहला अक्षर जो होता है वो टूल नंबर के लिए होता है और दूसरा अक्षर जो होता है आपका, ये आपका रहेगा आपका ऑफसेट नंबर होता है आपका। तो ये आपका टूल नंबर और ऑफसेट नंबर हो गया। अब मैं इसके आरपीएम लूँगा, जी फिफ्टी या जी नाइन्टी टू में आप आरपीएम लगा सकते हो, जो भी मशीन आपकी जिस भी सिस्टम के अंदर रीड कर रही हो। तो जी फिफ्टी में मैंने लिया maximum spindle RPM G fifty S एक हज़ार ले रहा हूँ मैं यहाँ पे spindle speed, end of block लगाया मैंने यहाँ पे। और उसके बाद में यहाँ पे जी नाइन्टी सिक्स एस दो सौ लिया मैंने कटिंग स्पीड और एम जीरो थ्री के अंदर मैंने क्या किया, स्पिंडल को रोटेट करवाया है। यहाँ पर कुछ मैं कोड लगाऊंगा, जैसे कि मैं जी ट्वेंटी वन का कोड लगाया मैंने, जी ट्वेंटी वन एम एम के अंदर प्रोग्रामिंग करने के लिए, जी नाइन्टी एब्सोल्यूट प्रोग्रामिंग के लिए एंड ऑफ ब्लॉक। और उसके बाद में मैं यहाँ पे कोड लगाया जी नाइन्टी नाइन। जी नाइन्टी नाइन का मतलब आपका कोड ये है कि आपका जो फीड रहेगा वो आपका एम एम पर रिवोल्यूशन, मतलब एक चक्कर के अंदर जब आपका स्पिंडल एक चक्कर पूरा करेगा तो टूल आपका कितने एम एम की गति से आगे की ओर बढ़ेगा, ये वाली जो फीड है एम एम पर रिवोल्यूशन। तो इसके बाद में हम लोग जो है शुरुआत करेंगे। सबसे पहले इसके अंदर रफ कट लगाएंगे। ये रफ कट लगाना है क्योंकि ग्रूव तो मेरा छः एम एम का बनाना है, लेकिन पहले हमारा जो टूल है वो चार एम एम का है, तो चार एम एम का मैं यहाँ पे कट लगाऊंगा। ये गैप जो है वो चार एम एम का रहेगा और साइड में एक एक एम एम मटेरियल जो है वो बच जाएगा। इसके बाद में हम लोग क्या करेंगे, फिनिश कट लगा करके इसको क्या है, इसके अंदर radius भी बनाएंगे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। तो टूल को जैसे कि आपको मैंने पिछली वीडियो में बताया था कि आपका टूल मान लीजिए जॉब से दूर है तो जॉब के नज़दीक लेके आएंगे टूल को, तो हम लोग जी जीरो में उसको लेके आएंगे। तो सबसे पहले लगाएंगे जी जीरो, ये आपका रैपिड ट्रेवलिंग का कोड हो गया। एक्स की वैल्यू, जैसे मान लीजिए आपका एक्स है वो मतलब पचास एम एम का डाया तो हल्का सा ऊपर ले लेंगे एक एम एम, तो फिफ्टी वन पॉइंट जीरो मैंने यहाँ पे लिया है। उसके बाद में जेड की वैल्यू जो है वो मैंने टूल को पाँच एम एम प्लस में जॉब से रखा है, फाइव एम एम दूर रखा है। और यहाँ पे एम जीरो एट का मैंने कोड लगाया, कूलेंट को ऑन किया है। कई मशीनें जो होती हैं वो एम जीरो एट में कूलेंट को रीड करती हैं और कई मशीनें जो होती हैं जो एम जीरो सेवन में भी रीड करती हैं। तो जो भी आपकी मशीन रीड कर रही है आप उसको लगा सकते हैं। उसके बाद में अब मुझे रफ़ कट लेना है, तो सबसे पहले आ, मुझे क्या करना होगा कि देखिए टूल की पोजीशन के लिए मैं क्या करूँगा, टूल को माइनस में लेके आना है मुझे। मुझे टूल का, जैसे मान लो मैंने कल भी आपको एक दूसरी वीडियो में बताया था कि टूल के दो पॉइंट होते हैं, एक तो आपका ए पॉइंट है और एक आपका बी पॉइंट है। तो आपको ऑफसेट का तो पता ही है कि किस प्रकार से आपको लेना है, कि अगर आपको ऑफसेट लेना होगा तो आप यहाँ पे इस वाले पॉइंट पे आपको टच करवाना है, आपका ए पॉइंट टच होगा तो आप जेड की ऑफसेट ले लेंगे और और आपका एक्स के ऊपर आपके जो grooving टूल के दोनों पॉइंट है वो टच होंगे, तो यहाँ से आपकी एक्स की वैल्यू जो है वो आप उसके अंदर ज्योमेट्री ऑफसेट में डालकर इसकी ऑफसेट को ले सकते हैं। तो दोस्तों इसके अंदर जो है वो ऑफसेट भी आपको पता है किस प्रकार से लेनी है। तो ए पॉइंट से आप जेड को मेजर करवाएंगे तो हम लोग क्या करेंगे, हमें टूल का ये जो ए पॉइंट है वो यहाँ पर आएगा ना, तभी तो हमारा जो है वो ये वाला खांचा जो है वो वो कटेगा। तो टूल के ए पॉइंट को यहाँ पर जब लेके आएंगे तो यहाँ पर जेड की वैल्यू कितनी होगी इस वाले पॉइंट के, ताकि यहाँ पर एक एम एम आपका यहाँ भी मटेरियल छूट जाए और एक एम एम यहाँ पे भी छूट जाए, ताकि जब हम radius बनाएंगे तो हमें दिक्कत ना आए। तो इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे, जेड माइनस में कितना आएगा आपका, तो देखिए 10 एम एम छोड़ करके हमारा ग्रूव है, 10 एम एम छोड़ करके हमारा ग्रूव है, एक एम एम मटेरियल हमने यहाँ पे छोड़ दिया और प्लस में 4 एम एम का हमारा टूल हो गया। तो यहाँ पर जो जेड की वैल्यू बनेगी वो कितनी बनेगी, जेड माइनस आपकी बनेगी 15 बनेगी। तो जेड माइनस जब आपकी 15 बनेगी तो आपको क्या करना है, टूल को जेड माइनस पंद्रह करना है यहाँ पे। तो G zero Z minus fifteen point zero आपने कर दिया। तो टूल जो है अब आपका यहाँ पर आ गया है, जो मैंने ये कंडीशन बना रखी है। टूल मान लीजिए आपका यहाँ पे आ गया इस वाले पॉइंट के ऊपर, क्योंकि देखिए यहाँ से लेकर के यहाँ तक 10 एम एम मटेरियल तो यहाँ से लेकर के यहाँ तक हो गया और एक एम एम ये छोड़ दिया, 11 एम एम हो गया, प्लस में 4 एम एम का आपका टूल हो गया, तो आ गया टोटल 15। तो आपका जो पहला कट रहेगा, आपका ए पॉइंट की जो वैल्यू रहेगी जेड पे वो आपकी 15 रहेगी। तो जेड माइनस आपका कितना हो जाएगा, 15 हो गया। तो जेड माइनस जैसे ही आपका 15 हो जाएगा तो उसके बाद में हमें क्या करना है, टूल को जो है वो फीड की डायरेक्शन में लेके आना है। तो टूल आपका जो है वो कट लगाने के लिए रेडी हो गया है, तो इसके कट लगाएंगे हम लोग। तो मैं यहाँ पे जी जीरो, क्योंकि अब आपका टूल फीड के मूड में आएगा तो आपको जी जीरो वन लेना है, टूल को अंदर की ओर लेके आना है आपको, तो एक्स में आएगा एक्स। अब आपको जेड को नहीं छेड़ना है, एक्स मैं मान लीजिए इसको दो कट में काटना हूँ, काट के बता रहा हूँ आपको, आप चाहो तो दो तीन कट भी लगा सकते हैं आप। तो एक्स फोर्टी फाइव ले लिया मैंने, एक्स फोर्टी फाइव पॉइंट जीरो, और यहाँ पे मैंने फीड लगा दी जीरो पॉइंट टू के अनुसार। तो टूल मेरा जो है वो 45 पे आ जाएगा, नीचे की ओर, अंदर की ओर घुस गया 45 पे। मुझे पहुंचना कहाँ तक है, 40 पे, और हल्का सा मेरे को यहाँ पर भी मटेरियल छोड़ना है। उसके बाद में मैं जब मेरा टूल 45 पे आएगा तो हल्का सा टूल को मैं ऊपर की ओर उठाऊंगा, तो जी जीरो U one point zero, मैंने एक एम एम उसको हल्का सा ऊपर की ओर उठाया इंक्रीमेंटल वैल्यू लगा करके। अगली लाइन में वापस मैं उसको जी जीरो वन एक्स की वैल्यू, देखो डाया मेरा फोर्टी का है तो मेरे को फोर्टी पे पहुंचना है, तो एक्स की वैल्यू जो है मेरी वो कितनी हो जाएगी, मैं यहाँ पर हल्का सा पॉइंट फाइव का मटेरियल छोड़ देता हूँ, तो मेरा एक्स की वैल्यू हो जाएगी यहाँ पर फोर्टी पॉइंट फाइव, क्योंकि मुझे अंदर से radius भी लगाना है तो मटेरियल मुझे छोड़ना पड़ेगा, अगर मटेरियल नहीं छोड़ूंगा तो मेरा जो है वो radius नहीं लग पाएगा। तो यहाँ पर मैंने जो है एक्स की वैल्यू फोर्टी फाइव पॉइंट जीरो जो है वो मैंने कर दी है। अब मैं क्या करूँगा, टूल को वापस ऊपर की ओर उठाना है मेरे को, टूल को वापस ऊपर की ओर उठाएंगे तो जी जीरो, क्योंकि आपका ग्रूव जो है यहाँ पर जो है वो कंप्लीट हो गया है, रफ कट कंप्लीट हो गया है, तो जी जीरो और यहाँ पर मैं x की वैल्यू वापस इसको इसी वैल्यू पे उठा लेता हूँ, टूल को बाहर की ओर निकालना है मुझे। x की वैल्यू 51.0 मैंने यहाँ पे ले लिया है, तो टूल मेरा बाहर की ओर निकल गया है। और उसके बाद अब देखिए कि मुझे आ, अब टूल को कहाँ पर लेके आना है। मेरा ये रफ कट तो कट गया है, लेकिन अब मेरे को टूल को यहाँ पर लेके आना है जहाँ पर मेरी radius की शुरुआत होगी। अब radius जहाँ से शुरुआत हो रही है, जैसे मान लीजिए कि आपकी ये radius है, ये radius शुरुआत हो रही है, और यहाँ पर कौन सा ग्रूव का कौन सा टूल इस radius को काटेगा, कौन सा पॉइंट काटेगा, ग्रूव का पॉइंट नंबर बी, मतलब ये वाला पॉइंट, मतलब एक तो आपका ए पॉइंट है और आपका बी पॉइंट है, तो बी पॉइंट से आपको radius की शुरुआत करनी है। तो बी पॉइंट से radius की शुरुआत करेंगे तो एक तो यहाँ पर आपको देखना पड़ेगा कि कितना आएगा, और ए जब बी पॉइंट आपका radius पे आ रहा है तो ए पॉइंट पर जेड की वैल्यू क्या रहेगी, तो वो वैल्यू आपको यहाँ पर डालनी पड़ेगी। तो देखिए मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर कि जैसे मान लीजिए कि अब यहाँ पर radius जो है वो एक एम एम की radius है, तो यहाँ से हमारी radius शुरुआत होगी, तो radius की शुरुआत यहाँ पर x की वैल्यू कितनी होगी जब यहाँ पर हम लोग radius की शुरुआत करेंगे, तो radius की शुरुआत करेंगे और जब ऐसे आपका टूल ऐसे radius को काटता हुआ नीचे की ओर आएगा, मतलब आपका टूल ऐसे ये बी पॉइंट आपका radius को काटता हुआ नीचे की ओर आएगा, तो एक्स की वैल्यू यहाँ पर कितनी बनेगी, एक की radius लग रही है, जब एक की radius लग रही है तो देखिए एक एम एम आपका ऊपर से होगा और एक ही एम एम आपका नीचे से होगा, सेम होगा। तो डाया में से हम लोग क्या करेंगे, दो को माइनस करेंगे तो आपका जो है वो वैल्यू आ जाएगी आपकी, वैल्यू आएगी आपकी यहाँ पर फोर्टी फोर्टी एट आ जाएगी, ठीक है। तो अभी हम लोग जो है एक काम करेंगे, अभी हम लोग जो जेड की पोजीशन है उसको सेट कर लेते हैं। तो जेड की पोजीशन हम लोग यहाँ पर कितनी आएगी, तो जेड की पोजीशन यहाँ पर आनी चाहिए हमारी, देखिए यहाँ पर हम लोगों ने एक एम एम मटेरियल यहाँ पे छोड़ा है, देखिए यहाँ तक तो हमारा जो है यहाँ से लेकर के यहाँ तक कितना है फिनिशिंग में दस एम एम, टूल यहाँ पर रहेगा दस एम एम और एक एम एम मटेरियल हमने यहाँ पे छोड़ रखा है। हो गया बारह, दस और एक ग्यारह हो गया, आगे बारह। और आपका ये वाला जो कॉर्नर है, कॉर्नर पॉइंट यहाँ पर जो जेड की वैल्यू रहेगी आपकी, क्योंकि टूल आपका यहाँ से शुरुआत करेगा तो टूल का जो पहला पॉइंट है वो आपका रहेगा यहाँ पे जेड माइनस तेरह पे। तो टूल आपका यहाँ पर ये वाला जो पॉइंट है ना, यहाँ पर जो वैल्यू बनेगी इस पे जेड की वैल्यू जो बनेगी वो तेरह रहेगी, और ये वाला पॉइंट जो है वो आपका इस कॉर्नर को काटेगा, तो ये वैल्यू रहेगी आपकी तेरह। तो जेड माइनस यहाँ पे आ, आ जाएगा आपका G zero G zero G zero Z minus thirteen point zero. तो टूल आपका जो है वो तेरह पे पहुंच गया है। तो तेरह पे पहुंचने के बाद में अब हमें क्या करना है, जी जीरो वन से हमें क्या करना है, शुरुआत करनी है। टूल अभी आपका देखो मैंने इक्यावन पे रख रखा है इसको, और जब टूल आपका इस पॉइंट के नज़दीक आएगा, जब इस पॉइंट के नज़दीक आएगा टूल आपका, तो एकदम से यहाँ पर आके इस डाया के ऊपर टकरा ना जाए, यहाँ पर कोई निशान वगैरह ना जाए। तो हमें क्या करेंगे, मैं बाकी का प्रोग्राम इधर बना देता हूँ। हम लोग यहाँ पे करेंगे जी जीरो वन, ये डाया पचास का है तो हल्का सा मटेरियल यहाँ पे हम छोड़ेंगे, एक्स की वैल्यू पचास पॉइंट जीरो फाइव, मतलब मैंने हल्का सा, क्यों डाया पे टच करने नहीं दिया मैंने टूल को, हल्का सा ऊपर की ओर रखा है ताकि कोई भी एकदम से आके टकरा ना जाए। और मेरे को यहाँ पे इसको फीड में लेके आना है, अगर मैं डायरेक्टली ले आऊँगा तो टूल हमारा टच होकर के थोड़ा सा दिक्कत कर सकता है। तो ये मैंने यहाँ पे एफ जीरो पॉइंट टू पे मैंने यहाँ पे इसको ले आया हूँ। अब देखिए जो मैंने जेड माइनस तेरह जो मैंने किया है यहाँ पर, उसके बाद हमें क्या करना है, टूल को जब टूल मेरा radius को काटता हुआ ये वाला पॉइंट, ये वाला पॉइंट बी पॉइंट जब इस प्रकार से radius को काटता हुआ यहाँ पर जब आएगा तो यहाँ पर x की वैल्यू कितनी बनेगी और a वाला पॉइंट जो है वो कहाँ पर पहुँच जाएगा। जब आपका a वाला, जब आपका बी पॉइंट दस पे पहुँच जाएगा तो जो ए वाला पॉइंट है वो आपका कहाँ पर पहुँच जाएगा, यहाँ पर z माइनस आपका हो जाएगा चौदह हो जाएगा। Z माइनस कितना हो जाएगा, चौदह। जब ए पॉइंट आपका पहुँच गया, अब देखिए आगे क्या करना होगा। अब ये देखना आपको एक चीज़ और भी ध्यान में रखनी है कि ये जो radius लग रहा है आपका, यहाँ पर ये जो radius लग रहा है ये कौन सी डायरेक्शन है radius की। देखिए इस प्रकार से radius लग रहा है, ये इस प्रकार से radius लग रहा है, तो मतलब आपका जो radius है वो एंटी क्लॉकवाइज radius है, तो जी जीरो थ्री में जाएगा। तो यहाँ पे आपको कोड लगाना है जी जीरो थ्री एक्स की वैल्यू जब टूल आपका डाया, ये आपका डाया कितने का था, 50 का डाया है, तो डाया 50 से आपका टूल घूमता हुआ जब नीचे की ओर आ जाएगा, एक एम एम नीचे से एक एम एम ऊपर, तो यहाँ पर जो डाया बनेगा आपको कितने का बनेगा, 48 का बनेगा। तो डाया ये जो आपका बनेगा 48 का, तो 48.0 G zero three forty eight point zero यहाँ पर लगाएंगे, 48.0 जेड माइनस, क्योंकि आप आप सोच रहे होंगे कि जेड माइनस चौदह कैसे आएगा, जेड माइनस चौदह ऐसे आएगा कि ये देखो ये ये बी पॉइंट है, बी पॉइंट जब है यहाँ पर काटते हुए ये लाइन जो है हमारा, ये ये देखिए आपका ए पॉइंट इस पे आ जाएगा, ये वाला बी पॉइंट है यहाँ पे आएगा, ये ऊपर से radius काटता होगा तो टूल आपका यहाँ पे आके रुकेगा, तो और टूल आपका फिर यहाँ पे चौदह पे आ जाएगा। ए वाला पॉइंट जो है आपका जेड माइनस चौदह मेजर होगा, जेड माइनस चौदह पॉइंट जीरो। और यहाँ पर आपकी radius लग रही है आर वन पॉइंट जीरो। जहाँ पर radius लग रही है हम लोग वहाँ पे थोड़ी सी फीड को कम करेंगे ताकि फिनिशिंग अच्छी आ जाए। तो यहाँ पे मैं फीड जो है वो जीरो पॉइंट वन की लगा देता हूँ। यहाँ पे मैंने फीड लगा दी, जीरो पॉइंट वन की फीड लगाई है मैंने, एंड ऑफ ब्लॉक। उसके बाद पहला हमारा radius जो है, ये वाला radius तो हमारा जो है वो कट चुका है टूल हमारा। अब मुझे टूल को नीचे की ओर लेके आना और यहाँ पर मेरा टूल कितने पे रुकेगा, यहाँ पर भी एक का जो है वो हमारा radius लग रहा है। तो यहाँ पर टूल को रोकने के लिए हमारा जो टूल है यहाँ पर आकर के रुकेगा। एक्स की वैल्यू यहाँ पे हो जाएगी हमारी 42.0। तो जी जीरो वन में टूल को नीचे की ओर लेके आएंगे क्योंकि एक देखिए यहाँ पर भी एक का radius है तो एक और एक दो, मतलब इसके अंदर प्लस हो जाएगा, तो डाया आपका आएगा आपका 42.0। तो जी जीरो वन एक्स की वैल्यू आपकी हो जाएगी 42.0। तो टूल आपका यहाँ से कटिंग करता हुआ नीचे की ओर आ गया आपका, तो आपका ये जो पॉइंट था अब वो यहाँ पर आ गया इस प्रकार से। ये radius काट के आया आपका बी पॉइंट। देखिए इधर की जो radius है उसको काटेगा बी पॉइंट और इधर का जो radius है उसको काटेगा ए पॉइंट। तो बड़ा सिंपल है, ठीक है। तो यहाँ पर x की वैल्यू, z की वैल्यू, यहाँ पर x की वैल्यू रहेगी आपकी forty eight, forty two point zero, end block लगाएंगे यहाँ पे, और z आपका चौदह हो ही गया था इस वाली लाइन में। अब टूल को नीचे यहाँ से फिर हमारी दूसरी radius शुरू हो रही है। तो देखिए यहाँ से जब हमारी एक ये radius और है तो ये radius यहाँ से जब शुरू हो गई radius, तो इसका देखिए डायरेक्शन क्या है, ऐसे शुरू हो रही है, तो जी जीरो टू में आएगा। तो ये radius जो है हमारा वो आएगा आपका जी जीरो टू। अब देखिए हमने यहाँ पर जो मटेरियल छोड़ा था तो चालीस पॉइंट पाँच का मटेरियल छोड़ा था, आधा एम एम का मटेरियल छोड़ा था। तो जब यहाँ से टूल आपका नीचे की ओर ऐसे कट मारता हुआ आएगा तो यहाँ पर जो बचा हुआ मटेरियल था उसको भी क्या कर देगा, ये रिमूव कर देगा। तो यहाँ पर लगाएंगे हम लोग जी जीरो टू एक्स की वैल्यू फोर्टी पॉइंट जीरो और आपका जेड माइनस कितना हो जाएगा, टूल आपका यहाँ पर आएगा एक एम एम, क्योंकि एक एम एम की radius है तो ऐसे घूमते हुए भी वो कहाँ पर पहुँच जाएगा, इधर आ जाएगा। तो पहले टूल आपका कितने पे था, 14 पे था, तो ए पॉइंट आपका हो जाएगा जेड माइनस फिफ्टीन हो जाएगा, क्योंकि एक पॉइंट टूल आपका ऐसे ये वाला बी पॉइंट है ऐसे आएगा तो बी वाला पॉइंट यहाँ पे आ जाएगा, तो ए वाला पॉइंट एक एम एम आगे की ओर खिसक जाएगा, तो जेड माइनस यहाँ पे ए पॉइंट पे बनेगा फिफ्टीन पॉइंट जीरो हो गया। और यहाँ पर आपकी आर लग रही है आर वन पॉइंट जीरो, यहाँ पर फीड कम कर देंगे, फीड जीरो पॉइंट वन कर दिया मैंने यहाँ पे, ताकि आपका जो फिनिशिंग जो है वो बिल्कुल अच्छे तरीके से हो जाए। उसके बाद में हम लोग जो है हमारा ये जो आ, कट है दोनों radius हमारे जो है वो कंप्लीट हो चुके हैं। उसके बाद <clears throat> टूल को ऊपर की ओर उठाएंगे, अगला ग्रूव हमें बनाना है। टूल को ऊपर की ओर उठाएंगे, यहाँ पर वापस बाहर की ओर निकालेंगे, क्योंकि एक radius तो हमारा वो बन गया है कंप्लीट, एक साइड से हमारा फिनिश हो गया, दूसरी साइड से हमें फिनिश करना है। तो दूसरी साइड से जब हम फिनिश करेंगे तो टूल को जी जीरो एक्स की वैल्यू फिफ्टी वन पॉइंट जीरो पे मैंने ऊपर की ओर उठा लिया है। ऊपर की ओर उठाने के बाद में मुझे क्या करना है, यहाँ पर अगला ग्रूव जो है मेरे को अगला जो radius है वो बनाना है। अब अगला radius मेरा जो है वो किस प्रकार से है, अगले radius को काटेगा आपका जो टूल का ए पॉइंट है वो काटेगा। अब इस प्रकार से है हमारा radius, तो हमें टूल का जो पॉइंट है वो यहाँ पर लेके आना है इस वाले पॉइंट पे। अब बी पॉइंट हमारा फ्री रहेगा, ये वाला ए वाला पॉइंट है वो ए वाला पॉइंट हमें काटेगा। तो देखिए यहाँ से लेकर के सोलह सोलह एम एम हो गया ये यहाँ पर, और ये जहाँ पे ये हमने एक एम एम का radius मटेरियल छोड़ भी रखा है, और radius की शुरुआत करेंगे तब जेड की वैल्यू क्या होगी, तो नीचे का डाया तो 48 बनेगा यहाँ पे, लेकिन यहाँ से ऐसे जब टूल आपका जाएगा, टूल तो नीचे की ओर आएगा इस प्रकार से, लेकिन ये जो जो यहाँ पर शुरुआत होगी वो कितनी रहेगी, तो यहाँ पर जेड माइनस आपका रहेगा जी जीरो एक्स की वैल्यू, सॉरी जेड की वैल्यू जेड माइनस seventeen point zero, seventeen point zero रहेगा आपका जेड माइनस में। और उसके बाद आपका आपको टूल को जिस प्रकार से मैंने यहाँ पे हल्का सा पचास पॉइंट पाँच पे लेके आया था कि एकदम से डाई पे टच ना हो जाए, तो उसी प्रकार से यहाँ पे भी करना पड़ेगा। जी जीरो वन एक्स की वैल्यू पचास पॉइंट जीरो फाइव और फीड मैंने यहाँ पे जीरो पॉइंट टू की यहाँ पे दी है।
अब टूल का जो बी पॉइंट है आपका, ये वाला बी पॉइंट इस radius को बनाने के बिल्कुल रेडी है। अब आपको ये देखना है कि टूल जब ऐसे पूरा का पूरा घूम जाएगा तो घूमने के बाद में कितने नंबर पॉइंट पे आके रुकेगा आपका टूल, कितने नंबर पॉइंट पे आके रुकेगा, मतलब डाया यहाँ पे कितने का बनेगा जब आपको टूल को स्टॉप करना है। तो टूल को स्टॉप करने के लिए आपको डाया कितना पे लेके आना है, उसके लिए आप एक काम कर रहे हैं, यहाँ पर देखना है आपको कि radius की डायरेक्शन किस प्रकार से है। देखिए टूल आपका इस प्रकार से घूमेगा तो कौन सी डायरेक्शन आ रही है, जी जीरो टू, ये क्लॉकवाइज मूवमेंट है, तो यहाँ पे कोड आपका लगेगा G zero two, G zero two, X की वैल्यू 48.0, क्योंकि एक का radius लग रहा है तो टूल आपका या, यहाँ पे आकर के घूमने के बाद में कहाँ पे आकर रुकेगा, 48 पे रुकेगा। और जेड माइनस कितना हो जाएगा, जेड माइनस, देखिए जेड माइनस कितना हो जाएगा यहाँ पे, जेड माइनस यहाँ पे कितना होगा 16, जेड माइनस होगा आपका 16, क्योंकि ये जो पॉइंट है, ये जो लाइन है यहाँ तक देखिए हमारा यहाँ से लेकर के यहाँ तक कितना है, 16 है। तो टूल का जो ए पॉइंट है ये 16 वाली लाइन के आगे टच करता हुआ आएगा। तो यहाँ पे जेड माइनस आपका हो गया 16.0। यहाँ पर मैं फीड थोड़ी कम कर देता हूँ ताकि radius आपका सही से बने। आर वन पॉइंट जीरो मैंने यहाँ पे लगाया है, फीड भी मैं यहाँ पे एफ पॉइंट वन का कर देता हूँ, एंड ऑफ ब्लॉक लगा दिया मैंने पीछे। एक radius इसका भी कट गया। अब अगला radius काटेंगे, अगला radius काटेंगे तो अगले radius से पहले जहाँ पर टूल मेरा एक बार रुकेगा, स्टॉप करेगा, वहाँ पर एक्स की वैल्यू क्या होगी, जो इसकी थी वो सेम इसके में होगी। तो एक्स को मैं यहाँ पर रोकने वाला हूँ जी जीरो वन, एक्स की value forty two, G zero one X की वैल्यू 42.0 पे आपका टूल जो है वो रुक जाएगा, क्योंकि अंदर जो है आपका एक एम एम का ये radius लग रहा है, अंदर का डाया 40 का है, तो ये भी ये जब radius यहाँ से यहाँ पर आके जो कंप्लीट हो रहा है तो यहाँ पर 42 हो जाएगा, 42.0। उसके बाद में अब ये जो नीचे का जो radius बन रहा है, नीचे का जो radius है, यहाँ पर आपका टूल जो किस प्रकार से मूवमेंट ले रहा है, ये देखिए इस प्रकार से घूम रहा है, तो ये जी जीरो थ्री में आ रहा है, तो मतलब एंटी क्लॉकवाइज घूम रहा है। तो यहाँ पे लगाएंगे हम लोग जी जीरो थ्री, एक्स की वैल्यू फोर्टी हो जाएगी, फोर्टी पॉइंट जीरो, क्योंकि मटेरियल आपका इधर वाली साइड जो बचा हुआ था वो भी आपका यहाँ पे क्या हो जाएगा, कट जाएगा, 42.0। उसके बाद में आपका जेड माइनस पे कितना हो जाएगा, जब टूल आपका जब टूल आपका ए पॉइंट यहाँ पर आ जाएगा इस वाले पॉइंट पे, तो जेड माइनस कितना हो जाएगा, 15 हो जाएगा। जेड माइनस हो गया आपका 15.0। टूल इसके जो ग्रूविंग टूल के दो पॉइंट होते हैं, दोनों पॉइंट का आपको ध्यान में रखना है कि कौन सा पॉइंट जो है वो कट लगा रहा है।
तो जेड माइनस आपका पंद्रह हो गया, आर आपका लग गया वन पॉइंट जीरो, जहाँ पर आर लगा है वहाँ पे radius लगा है वो आपको लगाना नहीं भूलना। फीड आपकी जो है पॉइंट वन ही रखूँगा मैं यहाँ पे ताकि फिनिशिंग अच्छी हो जाए। अब टूल देखिए grooving के अंदर आपका क्या था, ये जो टूल था वो मेरा, अब ये टूल मेरा यहाँ पर पहुँच गया है इस वाले पॉइंट के ऊपर। तो दोनों अंदर से बिल्कुल radius को क्या कर दिया इसने, फिनिश कर दिया है। तो टूल को जो है मैं आगे की ओर हल्का सा और इसको बढ़ा लूँगा, हल्का सा टूल को मैं क्या करूँगा आगे की ओर और बढ़ाऊँगा ताकि जो है थोड़ी सी फिनिशिंग जो है वो थोड़ी सी अच्छी हो जाए। तो इसके लिए मैं यहाँ पर टूल को थोड़ा सा जेड में इधर की ओर और थोड़ा सा खिसका ताकि यहाँ पे कोई बर वगैरह ना आ जाए। तो G zero one Z minus चौदह पॉइंट पाँच कर देता हूँ ताकि टूल थोड़ा सा पीछे की ओर और हट जाएगा। चौदह पॉइंट फाइव कर दिया मैंने ताकि जो आपका कट जो है वो पूरा हो जाए और आपका जो टूल है वो वहाँ तक पहुँच जाएगा। तो थोड़ा मटेरियल जो है आपका ठीक है चौदह पॉइंट पाँच पे आपका आराम से जो है वो आपका अंदर से फिनिश हो गया। <clears throat> अब टूल को बिल्कुल सेफ्टी से बाहर की ओर निकालेंगे हम, बिल्कुल आराम से क्या करेंगे हम लोग, बाहर निकालेंगे। तो टूल को बाहर निकालने के लिए बिल्कुल आराम से आपको अब जेड को नहीं छेड़ना, ओनली फॉर आपको टूल को ऊपर की ओर उठाना है। तो टूल को ऊपर की ओर उठा लीजिए। मैं यहाँ पे जी जीरो एक्स की वैल्यू फिफ्टी टू कर दिया मैंने, तो टूल मेरा ऊपर की ओर बाहर की ओर आ गया है। और उसके बाद जी जीरो जेड टेन पॉइंट जीरो, तो टूल मेरा प्लस में भी जो है वो जॉब से दस एम एम दूर हो गया है। उसके बाद मैं यहाँ पे कोड लगाऊंगा एम जीरो एट का नाइन का कूलेंट को, यहाँ पे मैंने कूलेंट को ऑन किया था, यहाँ पे मैंने ऑफ कर दिया है। उसके बाद मैं यहाँ पे लगाऊंगा मैं M sorry G twenty eight U zero point zero W zero point zero, उसके बाद में एम जीरो फाइव और एम थर्टी। आप घर पे बैठ कर के इस प्रकार के प्रोग्राम की जो है वो आप प्रैक्टिस ज़रूर करें, क्योंकि आ, बहुत सारे ऐसे प्रोग्राम्स आते हैं जिसके अंदर जो है वो अंदर की ओर radius लगाना आ जाता है। तो बहुत ही सिंपल तरीके से आपको समझ में आ गया है। तो आशा करूँगा कि वीडियो आपको बहुत पसंद आया है। कोई भी जो टूल होता है उसको आपने ध्यान से देखना है कि ये दोनों पॉइंट का आपको ख्याल रखना है कि आपका ये वाला जो पॉइंट है वो इधर वाला radius बनाएगा ये, और ये ए पॉइंट जो है और बी पॉइंट है, बी पॉइंट इधर वाला radius बनाएगा और ए वाला पॉइंट जो है वो इधर वाला radius बनाएगा। जब ए पॉइंट और बी पॉइंट बनाएंगे तो आपको जेड की वैल्यू का ध्यान रखना है बस। तो जेड की वैल्यू अगर आपको पता लग जाएगी तो आपको जो है वो बिल्कुल सिंपल तरीके से जो है वो समझ में आ जाएगा। तो वीडियो आपको कैसा लगा, क्रिटिकल वीडियो था, और इस वीडियो को आप मतलब अपने फ्रेंड्स के पास में भी शेयर करिए। अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो फ्रेंड्स के पास में शेयर करते रहिए। नए साथियों को तो मैंने कह दिया कि पहले यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लिया होगा आप लोगों ने। और दोस्तों धन्यवाद बहुत बहुत।